जय जोहार और नमस्कार संगवारी हो, स्वागत है आप सभी का Dainik Chhattisgarh चैनल पर, जहां पर हम आपके लिए लेकर आते हैं रोजाना Chhattisgarh प्रदेश के प्रादेशिक समाचार। दोस्तों आज हो चला है एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस का दिन, यानी कि आज हो शुरुआत हो चला है दो हज़ार इक्कीस के नव वर्ष का। इसी नव वर्ष के शुभ अवसर पर आपके लिए दो शब्द बोलना चाहेंगे, जहाँ पर भुला दो जो भी बीता हुआ कल था, दिल में बसाओ आने वाला कल, हंसो और हंसाओ चाहे जो भी हो पल, खुशियाँ लेकर आएगा आपका आने वाला कल, आपका आने वाला कल। चलिए इसी सकारात्मक ऊर्जा के साथ, सकारात्मक सोच के साथ आज की करते हैं खबरों की शुरुआत मेरे यानी आपके दोस्त अभिजीत कुमार के साथ। आज की पहली बड़ी खबर आई है, जहां पर Chhattisgarh के किसानों के लिए खबर है। धान खरीदी में रुकावट हो चली है Chhattisgarh में। इसी पर छह मंत्रियों ने बैठक ली है, लगभग ढाई सौ तीन सौ किसानों से बात की है, सीधी बात आ, आपस में। इसके अलावा खरीदी में रुकावट पर सफाई भी दी है। केंद्र के खिलाफ दिल्ली जाने को भी किसान अब तैयार नजर आ रहे हैं। वहीं मंत्रालय में करीब तीन तीन घंटे तक इस बैठक का आयोजन किया गया था। तीन घंटे यह बैठक चली है। भाजपा सांसदों का घेराव करने की भी बात इस बैठक पर कही गई है। चलिए इसी के साथ एक और अगली बड़ी खबर आई है, जहां पर जनवरी से अच्छी खबर निकलकर सामने आ रही है। जनवरी के पहले हफ्ते में महामारी वैक्सीनेशन यानी कि टीकाकरण की शुरुआत होने जा रही है। प्रदेश को लगभग चार लाख अड़सठ हजार वैक्सीन जो है मिलने वाली है पहली खेप में। दरअसल दो हज़ार बीस की त्रासदी को भूल करके अब मुस्कुराने का वक्त आ चला है, क्योंकि भारत सरकार ने ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। इस वैक्सीन के साठ करोड़ डोज जनवरी के पहले हफ्ते में भारत आने की संभावना है, जो कि लगभग तीस करोड़ हेल्थ वर्कर्स को सबसे पहले लगने वाले हैं, जिनमें से दो लाख चौंतीस हजार हेल्थ वर्कर्स Chhattisgarh के भी शामिल है। बस वैक्सीनेशन की तारीख घोषित होने का इंतजार अभी शासन प्रशासन की ओर से किया जा रहा है। चलिए अगली बड़ी खबर आई है, जहां पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार भिलाई जो है विष्णुदेव साय पहुंचे हैं। स्वागत के बहाने कार्यकर्ताओं ने अपना शक्ति प्रदर्शन करते हुए नजर आए हैं। दरअसल भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार विष्णुदेव साय गुरुवार को साल के अंतिम दिन भिलाई पहुंचे। कार्यकर्ताओं ने भी दो साल के मायूस को पीछे छोड़ते हुए प्रदेश अध्यक्ष का जोरदार स्वागत किया। स्वागत के बहाने भाजपा कार्यकर्ताओं ने अपना शक्ति प्रदर्शन भी दिखाया। कुम्हारी टोल प्लाजा से लेकर के सुपेला घड़ी चौक तक जगह जगह फूल माला लेकर के कार्यकर्ता जोश से भरे हुए नजर आए। प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय का काफिला बारह बजे कुम्हारी टोल प्लाजा पहुंचा। उनकी अगुवाई करने पहुंची भिलाई भाजपा के जिलाध्यक्ष समेत तमाम बड़े नेता व कार्यकर्ता इस कार्यक्रम के दौरान मौजूद थे और जो भी बातें हैं वो यहाँ पर घटित हुई है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर आई है, जहां पर आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं जांजगीर चांपा में ग्रामीणों और पुलिस के बीच लगातार झूमा झटकी दिखाई दे सकती है। बेजा कब्जा को लेकर के आंदोलन के दौरान यह घटना सामने आ रही है। आपको बता दें कि रमेड़ा के ग्रामीणों ने कलेक्ट्रेट के सामने चक्का जाम कर दिया।
इस आंदोलन में बड़ी संख्या में महिलाएं भी शामिल है। इस दौरान न केवल जमकर के हंगामा हुआ बल्कि पुलिस और आंदोलनकारियों के बीच और ग्रामीणों के बीच जोरदार झूमा झटकी भी हुई है। जानकारी मिली है कि ग्रामीण गोठान के लिए चिन्हांकित जमीन पर बेजा कब्जा से नाराज है। उनकी नाराजगी बढ़ी इसलिए है क्योंकि प्रशासन बेजा कब्जा को नहीं हटा रहा है, इसलिए वे आंदोलन कर रहे हैं और आंदोलन करने वे सभी सरपंच के साथ यहां पहुंचे हुए थे। जानकारी मिली है कि पूर्व विधायक भी ग्रामीणों का समर्थन करने यहां पर पहुंचे हुए थे, जिसकी वजह से ये जो झूमा झटकी का वीडियो है सोशल मीडिया पर काफी वायरल चल रहा है। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर नए साल में राजपथ पर Chhattisgarh का वैभव जो है देखने को मिल सकता है। गणतंत्र दिवस की झांकी में कई राज्यों को Chhattisgarh ने पीछे छोड़ दिया है। इस वर्ष जो है गणतंत्र दिवस पर इस बार नई दिल्ली में राजपथ पर Chhattisgarh का लोक संगीत का वाद्य वैभव दिखने वाला है। गणतंत्र दिवस के मुख्य समारोह के लिए Chhattisgarh राज्य की झांकी को रक्षा मंत्रालय की विशेषज्ञ समिति ने लगातार दूसरे साल भी मंजूरी दे दी है। वहीं अगर आप आपको बताएं तो कई बड़े राज्यों की झांकी को अपना स्थान बनाने से चूक गए हैं, लेकिन इस बार झांकी के चयन पर प्रदेश के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी अपनी बधाई आ, सभी प्रदेशवासियों से साझा करते हुए नजर आए हैं। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर धान खरीदी को लेकर के बवाल हो चला है, जिस पर मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री तो को जो है फोन कर डाला। इस पर कहा गया कि मिलर्स के यहां से चावल गोदामों तक नहीं पहुंचा तो खरीदी केंद्रों पर ही जो शेष धान है ये यहाँ पर सड़ जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी से समाधान ने प्रधानमंत्री ने जो है मुख्यमंत्री को समाधान का आश्वासन दिया है। सेंट्रल पूल में चावल जमा नहीं करने से खरीदी बंद होने के आसार दिखाई दे रहे हैं। Chhattisgarh में धान खरीदी पर आए मौजूदा संकट से निपटने के लिए पूरी सरकार सक्रिय हो गई है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने गुरुवार को सुबह फोन पर प्रधानमंत्री मोदी से बात कर डाली। उन्होंने सेंट्रल पूल में चावल जमा नहीं होने की जानकारी दी है। इस पर मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार ने जल्द ही चावल जमा करना शुरू नहीं किया तो धान खरीदी हुआ कई लाख मीट्रिक टन जो धान है वो पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। इस पर प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपना आश्वासन जताया है और जो भी समस्या है इसका हल करने के उपाय के बारे में इनसे चर्चा की है। दोस्तों अगली बड़ी खबर आई है। इससे पहले अगर आप जो है Chhattisgarh की रोजाना खबरें देखना चाहते हैं, प्रतिदिन पंद्रह बड़ी खबरें जानना चाहते हैं तो आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटी को भी जरूर से दबा लेना है ताकि आपको Chhattisgarh प्रदेश की रोजाना खबरें सबसे पहले इसी चैनल पर मिलती रहे। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर एक जनवरी को Chhattisgarh के दो लाख अस्सी हजार एन पी एस कर्मचारी काला दिवस मनाए जाने हैं, यानी कि आज से काला पट्टी व काला मास्क लगाकर एन पी एस का विरोध करने वाले हैं। दरअसल राष्ट्रीय पुरानी पेंशन बहाली संयुक्त मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बी पी सिंह रावत, Chhattisgarh प्रदेश संयोजक संजय शर्मा, Chhattisgarh प्रदेश संयोजक वीरेंद्र दुबे और राष्ट्रीय I T cell प्रभारी बसंत चतुर्वेदी, राजेश शर्मा, Chhattisgarh प्रदेश सह संयोजक सुधीर प्रधान, इसके अलावा जो भी बड़े बड़े नेतागण हैं तो इनका कहना है कि एक जनवरी दो हज़ार चार को ही पूरे देश में पुरानी पेंशन के स्थान पर नवीन अंशदायी पेंशन लागू किया गया था। इस पर N C A N P S रूपी काली कानून का विरोध करने वापस लेने के लिए आज के दिन को काली पट्टी व काला मास्क लगा करके काला दिवस के रूप में एन पी एस कर्मचारी पुरानी पेंशन बहाली की मांग को लेकर के सरकार तक नए अंदाज में पहुंचाने के लिए पी एम ओ और सी एम ओ का टैग जो है ट्विटर पर अभियान चलाने का आह्वान कर दिया है। इसी के साथ एक और अगली बड़ी खबर आई है, जहां पर नए साल पर उत्तर भारत के कई राज्यों में कड़ाके की ठंड का असर दिखने वाला है। दिल्ली में कोहरा छाए रहना है और इसके लिए हाई अलर्ट जो है जारी कर दिया गया है। दरअसल नया साल दो हज़ार इक्कीस जो है शुरू हो गया है। ऐसे में लोग इंटरनेट पर एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को मौसम कैसा रहेगा इसकी जानकारी बड़े संख्या में जानना चाहते हैं। मौसम विभाग ने उत्तर भारत के लिए इकतीस दिसंबर और एक जनवरी को मैदानी इलाकों में बर्फीली हवाएं चलने के आसार दिखाए हैं। वहीं मैदानी इलाकों में शीतलहर चलने की चेतावनी भी जारी कर दी है। वहीं अगर मध्य प्रदेश और Chhattisgarh में मौसम की बात करें तो मौसम विभाग के अनुसार मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और Chhattisgarh में बारिश हो सकती है। एक दो जगहों पर ओलावृष्टि होने की भी संभावना है। वहीं आठ जनवरी से मौसम साफ और शुष्क रहने की उम्मीद है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले बारह घंटे में मध्य प्रदेश, पूर्वी विदर्भ, Chhattisgarh, बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और मेघालय में मध्यम बारिश के आसार दिखाई दे रहे हैं। तो ये जो अलर्ट है वो यहाँ पर मौसम विभाग के द्वारा जारी कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर जंगल सफारी में वन्य प्राणियों का नया आशियाना बनने वाला है। दस नए बाड़े जो है वन विभाग तैयार करने वाला है। जंगल सफारी में वन्य प्राणियों की संख्या में इजाफा हो गया है और उन्हें सुरक्षित वातावरण मिले इसलिए वन विभाग के अधिकारियों ने दस नए बाड़े बनाने की तैयारी कर दी है। विभागीय अधिकारियों से मिली जानकारी के अनुसार जो बनने वाला जो नया बाड़ा है तो इसके लिए राशि मुख्यालय से जंगल सफारी प्रबंधन को जारी कर दी गई है। वहीं सफारी में बनने वाले नए बाड़ों का टेंडर भी वन विभाग को जो है टेंडर कर दिया है। खैर दोस्तों, एक और अगली बड़ी खबर की ओर बढ़े जहां पर बुरी खबर आ रही है बी जे पी वालों के लिए। बी जे पी के वरिष्ठ नेता ओम प्रकाश राठिया नहीं रहे। सी एम समेत कई बड़े नेताओं ने इस पर अपना जो दुख है वो यहां पर जताया है। दरअसल बी जे पी के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधायक बी जे पी सरकार के समय संसदीय सचिव ओम प्रकाश राठिया का निधन हो गया है। पिछले कुछ दिनों से वे लंबे समय से बीमार चल रहे थे। वहीं रायगढ़ के धर्मजयगढ़ से दो बार विधायक रहे ओम प्रकाश राठिया को रायपुर के एम्स में भर्ती कराया गया था। उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। इस दौरान उन, उनकी तबीयत खराब हुई और बिगड़ती चली गई और दोपहर को उनका जो निधन है बीते दिन हो गया। सोशल मीडिया में उनके निधन की वजह से उनके निधन की वजह महामारी बताया जा रहा है, कोरोना बताया जा रहा है, लेकिन ये फेक खबर है और फेक खबर से आपको बचाना हमारी जिम्मेदारी है। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर चार जोड़ी ट्रेनों के समय में फेरबदल हो चला है। सफ़र शुरू करने से पहले ही आप इसका टाइम टेबल जरूर से चेक कर लें अगर आप इंडियन रेलवे के माध्यम से सफ़र करते हैं। दरअसल रेलवे जोन से होकर गुजरने वाली चार जोड़ी ट्रेनों के परिचालन में बढ़ोतरी करते हुए बढ़ोतरी के साथ साथ ट्रेनों के समय सारणी में आंशिक परिवर्तन कर दिया गया है।
ओखा हावड़ा ओखा साप्ताहिक पूजा स्पेशल ट्रेन तीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक चल रही थी, लेकिन इस ट्रेन का परिचालन दो फरवरी तक विस्तार कर दिया गया है। वहीं ओखा हावड़ा साप्ताहिक पूजा स्पेशल ट्रेन ओखा से प्रत्येक रविवार को चलती है। इसी प्रकार हावड़ा ओखा साप्ताहिक पूजा स्पेशल ट्रेन हावड़ा से प्रत्येक मंगलवार को चलती थी, इसके समय सारणी में भी परिवर्तन कर दिया गया है। वहीं इस प्रकार कई ऐसे बड़े बड़े ट्रेन हैं जिनकी समय सारणी में परिवर्तन आंशिक रूप से किया गया है। आप इसकी विस्तृत जानकारी के लिए I R C T C की वेबसाइट को चेक कर सकते हैं या फिर रेलवे स्टेशन के इंक्वायरी सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। खैर, अगर आपको इसकी पूरी डिटेल चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं, फॉलो भी कर सकते हैं। हमारा यूज़र नेम है at the rate Abhijeet K underscore Soni, जहां पर आपको जवाब जरूर से मिल जाएगा। अगली बड़ी खबर आई है जहां पर Chhattisgarh में प्रशासनिक फेरबदल निकल कर सामने आ रहा है। राजेश टोप्पो, डॉक्टर प्रसन्ना समेत सोलह आई ए एस अफसरों की जिम्मेदारियां बदल दी गई है। तीन जिलों को नए कलेक्टर के तौर पर उनकी जो नए पदस्थापना है मिल चुकी है। राज्य सरकार ने बुधवार को ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़े तीन आदेश जारी किए हैं बाकायदा, जिसमें छह I P S और राज्य प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों का भी तबादला किया गया है। नया साल शुरू होने से ठीक पहले प्रदेश सरकार ने अट्ठाईस अफसरों के प्रभार बदलते हुए बड़ी प्रशासनिक सर्जरी कर डाली है। इनमें सोलह आई ए एस ऑफिसर, इसके अलावा छह I P S और छह रा, रा प्रसे के अफसरों के तबादले किए गए हैं। इनमें से तीन जिलों के कलेक्टर बदले गए हैं। सबसे उल्लेखनीय है कि जी पी एम यानी कि गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में साल भर के भीतर तीसरे कलेक्टर की पोस्टिंग कर दी गई है, जो अपने आप में लगातार बड़ी प्रशासनिक फेरबदल के रूप में सामने आ रहा है। चलिए दोस्तों, अगली बड़ी खबर आई है जहां पर एयर कनेक्टिविटी की कोशिश लगातार की जा रही है। Chhattisgarh ने बिलासपुर हवाई अड्डे के लिए लगभग थ्री सी कैटेगरी का लाइसेंस मांगा है। डी जी सी ए को इसके लिए औपचारिक आवेदन भेज दिया गया है। पिछले तीन वर्ष से यह कवायद चल रही है कि आखिरकार हवाई सेवा की यहां शुरुआत कब होने वाली है। वहीं बिलासपुर उच्च न्यायालय में यह जो सुनवाई है वो यहाँ पर चलाई जा रही है। दरअसल बिलासपुर की चकरवाटा हवाई पट्टी का ऑपरेशनल हवाई पट्टी हवाई अड्डे में बदलने के रास्ते में एक और जो रुकावट करने की वास्तविक कोशिश शुरू हो गई है। Chhattisgarh सरकार ने नागरिक उड्डयन के महानिदेशक से बिलासपुर हवाई अड्डे के लिए three C V F R public use का लाइसेंस मांगा है। सरकार की सक्रियता को उच्च न्यायालय में चल रही सुनवाई का असर भी यहाँ पर बता दिया गया है। दोस्तों, आज की अंतिम बड़ी खबर की ओर बढ़े, जहां पर आपको बता दें कि महामारी की अगर हम अपडेट की बात करें तो Chhattisgarh में बीते चौबीस घंटे में सोलह सौ नए के माफ कीजिएगा दस हज़ार उनहत्तर माफ़ कीजिएगा सॉरी एक हज़ार उनहत्तर नए केसेस मिले हैं। इनमें चौदह लोगों की मौत भी बताई जा रही है। सिंहदेव का कहना है, जो हमारे स्वास्थ्य मंत्री है, कि हम टीकाकरण के लिए तैयार हो चुके हैं। दरअसल बीते चौबीस घंटे की बात करें तो एक हज़ार उनहत्तर नए महामारी केसेस मिले हैं। बीते चौबीस घंटे में एक सौ पचहत्तर केसेस रायपुर जिले के शामिल है और साथ ही साथ रायपुर राजधानी के तीन समेत प्रदेश में कुल चौदह लोगों की मरीज भी इस महामारी की वजह से बताई जा रही है। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला यहीं तक का था। आज आपको पंद्रह बड़ी खबरों को जानने के बाद कैसा लगा, सुविचार आपका कैसा लगा, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।